नमस्कार दोस्तों, नॉलेज अब चानल में आप सभी जास्वागेता है, लेट्स लर्न टोगेधर, आज का हमारा टॉपिक है, लिक्विडिटेड डैमेज़ और डिफेक्ट लेवर्टी प्रेड, तो आए शुरू करते हैं, लिक्विडिटेड डैमेज़, लिक्विडिटे कुछ डिडिए हो लिया, एक सर्टन आमांड रहता है, उसका पेनल्टी वो कॉंट्रेक्टर के ओपर लागू होता है, तो इसके लिए इसको लिक्विडिटेड और डैमेज़ उसका प्रेडिक्विडिटेड डैमेज़ अगर कोई में कुछ माइल्स्टोंस रहता है, कुछ प्रेडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्विडिक्वि सब्सक्राइब करते हैं तो इसका अमांट रहता है और टोटल टेंडर में या तोटल अमांट जो भी रहता है इसका लिकुड़ेटी डामिश का वो मैक्सिमुम 5-10 रहता है दिपंडिंग अपन टेंडर किंडिंगत ए गॉक्जिनश च प्लाइब शौ्क्राइब धर्ते तोट बॉई स्टॉरब ओध्या क्वर्यूरटी में मतभी एब्भों इसकों आजका या उन्म निःलिस क्या है वो clients के उपर depend है तो total main ली काया project on time रखने के लिए contract on time खतम काने के लिए यह liquid damages का condition client के दरब देखा रहता है तो में ली हो client के लिए और contractor के लिए दोनों के लिए important है है अभी हम नेक्स ठेकेंगे डेक्स लियाबिरी पिरेड़ कैसे हां और हुग democratic呵 पर बदो पर पर रहे सकता है तो पर तो इस नहीं है जो भी पूरा इंदर को रिपेर करके देना रहता है उसका चार्ज को इना रहता है वो पेबल नहीं रहता है कंट्रैफियर नहीं है इसलिए बार बांतर को बहुत इंपॉर्टनना है कभीड़ को पर रहने श्रौ नहीं है इतना है यह TNP खतम होने के बाद में contractor को देते हैं तो यह defect liability period बहुत ही important है कि इसमें contractor को पूरी तरह सो प्रोजेक्ट का maintenance करना है कुछ भी damage हो कुछ भी defect हो उसको अपने cost में ही repair करके देना है तो इस तरफ से defect liability period रहता है तो दोस्तों यह रहा हमारा आज का वीडियो आज का वीडियो आपको कैसा रगा जरूर कमेंड कीजिए अगर आप पहले बार मेरा चानल देख रहे है जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साइका बेल आइकोन प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले नए विडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके धन्यवाद